सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं और इंस्टाग्राम पर जैसा कि आप सभी को पता है आजकल नोट्स का ऑप्शन जो है देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं चैट्स में गया, चैट्स के अंदर यहाँ पर नोट्स पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं जो कि आपके सभी फ्रेंड्स को शो होगा। यहाँ पर मैं अगर हाई लिखूंगा तो भी आपके सभी फ्रेंड्स को शो होगा। और इसके नीचे आपको एक म्यूज़िक का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको ये म्यूज़िक का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है आपके नोट्स के अंदर इंस्टाग्राम में, तो आपको क्या करना है आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना है इस ऑप्शन को लाने के लिए। सबसे पहला काम तो आपको सिंपल सा है, प्ले स्टोर में आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको सर्च कर लेना है इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम सर्च कर लेते हैं। देन इंस्टाग्राम सर्च करने के बाद यहाँ से इंस्टाग्राम को कर लेना है अपडेट। जैसा कि मुझे देख सकते हैं अपडेट आया हुआ है, तो मैं यहाँ से इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेता हूँ। जैसे ही मेरा इंस्टाग्राम अपडेट हो जाएगा तो मेरी जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि कई बार टेक्निकल इशू होने की वजह से ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो मेक श्योर आप अपने इंस्टाग्राम को अप टू डेट रखें। देन उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद फिर आपको अगर ये ये काम करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, सेटिंग में आइएगा। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐप्स। ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद मैनेज ऐप्स है, मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए। देन उसके बाद सर्च बार है, सर्च बार में आपको इंस्टाग्राम को सर्च कर लेना है। इंस्टाग्राम को ओपन करना है यहाँ से। इंस्टाग्राम को ओपन करने के बाद ऊपर स्टोरेज है, स्टोरेज पर क्लिक करिए। क्लियर डेटा आ चुका है, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। जैसे आप क्लियर डेटा करेंगे आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सब करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है देन आपको एक काम करना है, आपके मोबाइल में सेटिंग के अंदर ड्यूअल ऐप का ऑप्शन होता है। आप ऊपर सर्च करेंगे ड्यूअल ऐप करके, तो आप यहाँ से अपनी ड्यू इंस्टाग्राम को एप्लीकेशन जो है उसको ड्यूल कर सकते हैं, ड्यूअल ऐप बना सकते हैं उसकी, या आई मीन क्लोन बना सकते हैं। अगर आपके फ़ोन के अंदर वो ऑप्शन नहीं है तो आप एक काम करिएगा, प्ले स्टोर में आइएगा। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको एक एप्लीकेशन को सर्च करना होगा, मैं आपको बता देता हूँ। आप लिखना क्लोन, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये application parallel app dual app cloner. यहाँ से इसको आप इंस्टॉल कर लीजिएगा और ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर इंस्टाग्राम देखने को मिल रहा है, इंस्टाग्राम को यहाँ से ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पर अपने इंस्टाग्राम को आप लॉगिन करिएगा और यहाँ से आप नोट्स वगैरह में जाकर आप चेक करेंगे लॉगिन करके अपने इंस्टाग्राम को, तो आपको नोट्स के अंदर म्यूज़िक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। या फिर आप अपने मोबाइल के थ्रू ही अपनी सेटिंग में से जाकर ड्यूल ऐप बना लीजिए या फिर प्ले स्टोर से इसको इंस्टॉल कर लीजिए। दोनों में से कुछ भी करिए, आपको नोट्स के अंदर म्यूजिक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सो आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, love you all.